किसी पार्टी के विधायक या मंत्री को किसी पज से हटाने के लिए इस देश में किसी जाज अजनसी ने शायद ही कभी सिफारिश की हो लेकिन कटर इमांदार बनने का दावा करने वाले अर्विंद केजरिवाल सरकार में अब ऐसा होने जा रहा है और इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि यह मामला कितना गंभीर और आरोप कितने संगीन है दिल्ली की भ्रस्टचार निरोदक शाखा ACB ने वक्फ बोल्ट भ्रस्टचार मामले में गिरफतार हो चुके आम आदमी बार्टी के विधायक अमानतुल्ला खान को दिल्ली वक्फ बोल्ट के अध्यक्षपद से हटाये जाने की सिफारिश की है उप राज्यपाल सचिवाले को पत्र लिकर ACB ने मांग की है कि अमानतुल्ला खान को दिल्ली वक्फ बोल्ट के अध्यक्षपद से हटाये जाए ACB ने कहा कि अमानतुल्ला खान के खिलाफ घ्रस्टचार के मामलों में गवाहों को धमकाने से जाच में बाधा आ रही है सूत्रों के अनुसार ACB ने कहा कि खान की आपराधिक प्षवी है ऐसे में फ्रस्रचार के मामले में गवा बयान दर्ज कराने के लिए आगे आने से डर रहे हैं ACB ने पत्र में कहा कि लोग अमानतुला खान से डरते हैं क्योंकि उनकी आपराधिक प्षवी है इसके कारण कवाहों को उनके खिलाफ स्वतंत रूप से और निश्वक्ष रूप से बयान देने में बाधा आ रही है इसलिए इस मामले में निश्वक्ष चार्च तब तक नहीं की जा सकती जब तक खान दिल्ली वक्फ और बोर्ट के अध्यक्ष के रूप में पद पर रहते हैं ACB ने जाच पूरी होने तक खान को पद से हटाने की मांग की है इस से पहले ACB ने दिल्ली वक्फ और बोर्ट घ्रस्टाचार मामले में करीब आठ घंटे की पूश्टाच के बाद आम आगमी पार्टी विधायक अमानतुला खान को गिरफतार कर लिया ACB ने इस मामले में छापेमारी के दौरान उनके खिलाफ आपत्ती जनक सामगरी और सबूतों की बरामदगी के अधार पर गिरफतार किया है ACB ने अमानतुला खान से पूश्टाच के बाद उनके घर और चार ठिकानों पर छापेमारी की थी दो ठिकानों से अवैध पिस्टल बरामद गुई थी इसके साथ ही 24 लाक रुपे कैश भी बरामद हुआ था इस दौरान ACB की चीम के साथ मौजूद पुलिस बल पर हमला भी किया गया अमानतूला खान के खिलाफ या मामला वक्फबोर्ट के बैंक खातों में वित्तिय गड़बडी वक्फबोर्ट की संपत्यों में किरायदारी का निर्मान वहनों की खरीद में भ्रस्टाचार और दिल्ली वक्फबोर्ट में सेवा नियमों में उलंगन करते हुए 33 लोगों कि खान के खिलाफ 23 अपराधिक केस दर्ज हैं इसमें से दो केसों का ट्राइल चल रहा है साथ मामलों की जाच बेंडिंग है इसके अलावा एक सीबी आई समेच अन्य मामलों की जाच विभिन्य पुलिस स्टेशनों की पुलिस कर रही है वहीं दिल्ली बीजेपी अध्यक्ष आदेश गुपता ने कहा कि मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल को खान को वक्फ बोड की अध्यक्षता से बर्खास्त कर देना चाहिए वहीं अमानतुल्ला खान ने एक दिन पहले ट्वीट करते हुए सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर हमला बोला था उन्होंने आरोप लगाया कि प्रधानमंत्री आमाद्मी पार्टी संयोजक अर्विंद केजरिवाल से डरते हैं और उन्हें परिशान करने के लिए टार्गेट करते हैं लेकिन मोदी जी एक बात कान खोल कर सुन लें, हम दरने वाले नहीं, न्याइपाली का और सम्विधान पर हमें पूरा भरोसा है। Bureau Report, News of India